अबी नौ बजे हैं अभी वीदे पीपल का कंसेप्ट बताने की बताने का वक्त हो चुका है मैं सुधी राज सिंग सर से विरंति करता हूं कि कुपयाओ अपना कंसेप्ट कंसेप्ट का वक्त वे दे जी आज हमने दिल्ली में जो कंसेप्ट का चार साड़े-चार मेने की मेहनत का जो असर है उसको पहली वाद देखा जो वीदा पीपल के जितने भी सक्रिये लोग हैं जो कंसेप्ट को समझ गए हैं जो जान गए हैं वो साधान से लोग मतलब उनमें कोई आदमी ऐसा नहीं जो पहले से जानता हो या पहले से जोगों को इकटा करने का काम करता हो वह यहीं से सीखे यहीं से जाने और उन लोगों ने लोगों को मॉबिलाज किया, उनको कंसेट बताया, तो यह माझन के चले थे कि दिल्ली अमनाे दरसल से महले में खटे हो जाते हैं आदू मगर महा माहा नगर में और महा नगर नगर में भी खास तौर से छो फसा हुआ है क्जो वालज सिटी बोलते हैं जिसके साथ दरवाजे होते थे डिशी साफ गेट होते थे उस दिवार के पुरे भारत के लोग उसमें सबसे जएदा हरे आने से पंजाब से अधर बैहार से आग दे तो सबी लोग यहां बड़े आजाद मस्त के लोग हैं और सब के पास में बड़े संसादन है और यहां अच्छी होती है तो यहां movement को चलाना या लोगों को बताना बड़ा है और यहां किराए के आदिम बहुत मिलते हैं अगर आपने कोई रैली वज़ारा करनी है तो यहां बैनर पटी सही तो आपको पांच सुरुपे साथ सुरुपे पर आदमी के हसाब से मिल जाता है यहां बिजनिस चलता है इस बात का जितने भी लोग डिली में रैली करने आते रामना मैदान में अगर आप सर्वे करेंगे तो उनमें एक ही चाहरे मिलेंगे मगए जंडे बिल्य अलगर हुए उनका तय है कि उनको पांच सुरुपे या साथ सुरुपे मिलता है खाना मिलता है और वो किसी का भी जंडा उठा लेते हैं वो रोज उनका यही काम है तो य निए निए सुष्जी करते हैं तो आउट जी ने किया और मैं यह उमीद मान रहा था के करीब लोग वहां आ जाएंगे तो सफल होजाएगी क्योंकि पहली वार है और लोगों को कंसेट बताने में टाइम ड़कता है मगर वहां उन्होंने जो संख्या है वो लगबग दोसों करीब पहुंचा दी और दोसों का मतलब है कि जो लोगों को कंसर्ट पसंद आया और जो उन्होंने महनत की वह बहुत बढ़िया की क्योंकि दिल्ली में दोसों आदमी अच्छे-च्छे के इखटे नहीं होते या होता है तो हमने यह चयक किया वीड़ा का यह बचान बचाने के लिए और उनको समझने के लिए समझने आ रहा है हमने ہान पर चौकर कितने लोग हैं यैजो कंसेप्ट को जूम मीटिंग से समझ चुके हैं तो उन्हें लगबगद 200 लोगों वैसे आधे लोगों ने और यह 200 लोग हैं यह पक्के लोग हैं ऐसा नहीं है कि 20 लोग हैं तो हम 200 बता रहे हैं क्योंकि हमें जुट बोलने की जवत नहीं है और वहां जो लोग थे सब जानते हैं तो आधे लोगों ने हाथ उठाए तो हमने उसे पूछा कि पराठे कौन-कौन लेका आया है क्योंकि खाना अतना खाना है तो आधे से ज़्यादा लोगों ने हाथ उठाए कि वह पराठे और अचार भी लेके आए हुए हैं और वहां खाना इतना था कि खाना बाद में बर्च गया यह बाद बड़े अच्छी हुई और यह जो मीटिंग दिली में जो 200 आदमियों की लगी है इसमें कम से कम 2 लाक लाक रुपर बड़े मज़े से खर्च हो जाते हैं मगर हमारा वहां सिर्फ इतना पैसा खर्च हुआ कि तलग राजी ने दो बैनल आए थी बनवा के वह उन्होंने अपनी जेप से दिया और बाकी सब अपने अपने पराठे लाए थे उसका कोई पैसा खर्च नहीं हुआ और वहां जगे का एक रुपया भी खर्च नहीं हुआ जैसा कि वीदा पीपल ने कहा है कि छोटी-छोटी मिटिंग के लिए आप फिरी की जगे ले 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 तो फिरी की जगे वहां थी और ऐसा वीदा पीपल बोलता है कि अपना जो समर्ण समाज है उसकी जमील ले या उसका घर ले तो उन्हों हमने अपने ही समर्ण समाज की महां मिटिंग तो कई लोगों ने इस पर इत्राज किया कि आपने जो जगे ली है वो एक मिनिश्टर है हलाकि वो मिनिश्टर मंत्री नहीं है वो मिनिश्टर मंत्री ऑफिस में बैठके किसी और व्यक्ति के लिए हो और इससे भी बड़ी बात थे हैं कि वो समर्समाज के बीखती हैं और वहां उन्होंने जो समर्समाज की भूमी का होती है पूरी वहां उन्होंने निभाइए anhे हैा तर वहां एक vision हुआ सब से में इसको छोड़ दो तो दसेरे और अठभी पर हमारे लोग मायूस हो जाते हैं कि वो क्या करें तो यह बात है होई कि बैए उन लोगों को काम देना चाहिए उन पूरे भारत में दसेरे से जो अगला संड़े होगा क्योंकि नागपुर में तो हम धंदिक्टा भूमी पर लाखोगी संख्या में खट्के होते हैं तो जो नागपुर जाता है और सब को जाना चाहिए मगर नहीं जाता है वो क्या करें तो दसेरे पर अधितलोग अपने काई में रहता हूं हर साल दसरे में वहां एक धंबा फ्रेडिसन है उस पर मेरा लेक्षर होता है पिछले तीन साल से लगाता रहे पिछली वार को नहीं हुआ इस वार भी है तो जो अगर ना लगा पाए तो उनके लिए था कि भई दसरे से अगले दिन जो संडे पड़ेगा उसको सब लोग इखटे हो और पिक्निक के रूप में मनाएं जहां कोई बाग है बगीचा है पार्क है या चोटी मुली जगए वहां लोग मिलें आपस में और वह अपना धंब का दसरा मनाने का क्योंकि संडे को हमाई लोग खाली रहते हैं संडे को चुक्ती होती तो मनाएं तो सब आब आब है कि संग जो परइवारब समय के लिए का नियव है कि संग खाना का ये खाएगा उसमें बेदबाब कखत्म हो जाएका खाना ड enterprise की का है किसी का तेल का можем को सब पराबर हो जाएगा जिसके हιस्थे में जो परिवार ख़ाना आएगा वह खाएगा तो उससे एक कुशी की मेरास में दोड़ी जैसे ही वह extra क की मयाथ दोड़ी उससे ज्यादा चेहरे लोगों के चेहरे पे खुशी चंकी और काईकरम अपने जो देश्टे के लिए परिवार को मिलाने के लिए और वीदा पीपल जोडने जो जोडने का जो काईकरम था वो सफल रहा बाद में रायंदरपाल एडवोकेट जो सामाजी के निया मं लगाएंगे अपने फेस्बूक पर लगाएंगे अब यह वी का जो लोगों है यह उनको बचाएगा ऐसी बात वहां तैय हुई है लोगों ने वहां संकल्प लिया कि अब हम वी लगाएंगे सारी बातें वहां बहुत अच्छी रहीं वहां जितने भी लोग आये थे वह बहुत साधरन सा है कोई आप से पूशता है कि वीदा पीपल का क्या उद्देश से है तो आप एक सेंटेंस में कह सकते हैं वीदा पीपल का उद्देश से है हमें समझ समाज के लिए सुख चाहिए सुख की लड़ाई है हमको सुख चाहिए तो वो कहेगा कि सुख क्या होता है अगर उसको यह पता नहीं है तो अलग बात है मगर अगर पता है तो वो समझ जाएगा तो यह कहेगा सुख कैसे मिलेगा तो सीधा सा मतलब है कि वह सुख कैसे मिलता है सुख वैसे मिलता है कि अगर हमारा दुख चला जाए तो हमारे पास जो बचेगा वो सुख होता है हर प् होता है जब उसके पेट में भूफ लगती है तब रोता है और उसकी भूफ अगर सांत हो जाए तो फिर हसने लगता है तो हम चोंकि बड़े बच्चे हैं और हमारी है और हमारे खुद के बच्चे भी हैं तो हमें अपने बच्चों का सुख चाहिए हमें अपना सुख चाहिए अपने माता पिता का सुख चाहिए तो हमें अपने दोस्त का भी सुख चाहिए तो हमें अपने महले का अपने सारे परोस का गाओं का तैसील का पूरे जो प पास सुख की सब चीज है उसके पास इज्जत है मान है सम्मान है उसके पास भर पेट खाना है बलकर वो खाना उसके पास इतना है कि वो फैंक भी देता है सड़ा भी देता है उसके पास में सारी मोटर कार है उसके पास कोटी है उसके बास बंगला है उसके पास सारी एजूके नाकता है वह कानुन बनाने और विगारने की पोजिशन में भी है और वह देस के जतना बजट है, उसको कैसे खर्च करेंगे, उसकी भी सक्ति उसके पास है, हमारे पास कुछ नहीं है, सिवाये जन संख्या के. तो ये हुआ कि अतनी नौक्टिय मिलेंगे और यह मिलेगा समुद्धान में इसकी कारimmenटी शहयता को लेने के लिए आपको संखिया दिखानी पड़ेगी आप आप संखिया आप दिख थो ब्लिकरों मिलेगी इतनी हिस्धारी में नियह चीना जाएगा उतनी हिस्सेदारी में जो आप इतने टूकलों में टूटे हुए हो आपको कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि आप पिटोंगे तो आपको बचाने कोन आएगा आप तो चाल लाग संग्ठनों में टूटे हुए हो और आप 6743 जातियों में तूटे हुए हो तो आप अगर तो अपनी जाती में जाके रोगे या अपने संग्ठन में रोगे तो एक संग्ठन बचाएगा कैसे क्योंकि उसमें तबीस आदमी है कोई बहुत बड़ा संग्ठन होगा तो हजारा आदमी का गुरूप होगा तो व को अगरं हम झाइं यह देख लिया कि हम अलग अलग रहने से कर देखते हैं फिर हम लोगों को मारने की श्युम आजाते हैं तो हमारा वचाप तो बस्पर हमला करे आप उस पर हमला करोगे तो आप थो अपने बचगे फिर आप पर को बचन ही पड़ेगा हाँ आपको हमला करेगा तब आपको बचना पड़ेगा तो वहीं यह कहता है सम्मिधान कि भई अगर आपको बचना है तो आप इखटे हो के और कानून बनाने वाली कोईशन ना जाओ तो फिर आपके कानून पर हमला कोन करेगा तो आपने अटेक कर दिया ना कार्ड को लेने के लिए इस सम्मिधान के हग को लेने के लिए इस कानून बनाने वाले हग को लेने के लिए इस महापर यह लिखने के लिए कि हमारे भारत में जितने समझ लोग है उनको रोजगार की गारटी मिलनी चाहिए उनको यह काम मिलना चाहिए उनको इजद मिलनी युद्ध करना है ना हत्यार उठाना है, कोई काम नहीं करना है, आपने … सम्विधान में साफ लिखा हुआ है। नहीं कि कॉई काम करने वाले करना है वेशले जाएं और कि करना है, तो जैसे कि आपने को बात negotiation जाएंगे, तो तो आपकी बात माननी पड़ेगी वनना उसे आप खटा दोंगे तो फिर आप कारून बना लोगे और इकटे हो जाओगे तो आपने अगर कंपनी वाले से कह दिया कि कंपनी वाले इसमें हमारे आदमी तो काम करते हैं एरस बंद कर देता है तो वो कहे पैसा मैं आपके आदमी इसमें लगा देता हूँ और उनको पूरा पैसा भी दोंगा आप मेरा माल खहिते रेना वरना हम कहेंगे भाई हम कंपनी खोल देते हैं क्योंकि कंपनी तो हम ही चलाते हैं भाई यह इंट गारे को कंपनी थोड़ी बोलते हैं यह जो लोगों ने टीन शेंट ड оно कंते हैं होको है यह आदमी मार् loops में हमारा हिस्सा कैसा होगा अको पंटे करोणों की है हमारी है सब घर में रहते हैं तो घर तो बनाते हैं सब खाना खाते हैं तो बजार से खाने का सामान तो लेके आते हैं तो एक सो पंदे करोल लोग जो सामान खैद रहे हैं तो बजार किसका है बजार बेचने वाले का नहीं होता कभी बजार कभी किसी दुकानदार का नहीं होता बजार उसका होता है, जिसके खड़ार होते हैं. क्योंकि किसी ने बहुत बड़ीया दुकान सजाई, बहुत बड़ीया सोरोम खोला, और वो ये भी कहे दे के मैं एक के साथ एक मुफ्त देता हूं, या वो ये भी कहे दे के मैं आधיpha ए्ट पर सावान देता हूं, तो भी अगर खेदा उसकी दुकान पर नहीं जाएगा तो क्या दुकान है उसकी वो तो बंद हो जाएगी कुड़ा हो जाएगी घाटे में चले जाएगी खतम हो जाएगी वो तो और उस पर गरहाग जाएगा तो कोई छोटी दुकान भी है तो बड़ी हो जाएगी तो दुक कौन है दुकान तो हम हैं ओसमाज को के कहता हो कि सामाज Gib सेंस्क्रीध बंद्राभ करें यहां प्रवत भाथ बनाने से हमानी समस्य दूर हो जाएगी तो हो जाएक इसमें कोई शक नहीं है तो हो जाएग audi सती बाइगा किलिशन स्रंद अपको इस अभी हो आपधी ना बंना चाहो तो ना बनो कोई दिक्ते हो जाओ आप एक्सों पंडे करोड़ू लोग इखटे हो जाओ और यह कहो कि आज से हमारा हम नाम है गलास यह जो आप गलास देख रहे हो यह वाला गलास यह गलास है जिसमें पानी पीते हैं हम तो कौन से मत के आदमी हैं हम तो ग्लास के मत के आदमी हैं जिसमें पानी पीते हैं तो आपका ग्लास मत ही कामयाब हो जाएगा क्योंकि आप इखटे हैं इसलिए किसी मत में दम नहीं होता उसके पीछे जो लोग इखटे होते हैं उसमें दम होता है आप कैदो के 150 क्रोल लोगास से हमारे मत का नाम है चंमच तो जोच चंमच मत का नाम है वही पापफर हो जाएगा वही दुनिया में फिरमस हो जाएगा क्योंकि उसके पीछे 115 क्रोल लोग खड़े हुए हैं और आप अलग-अलग कोड़ों में बटे रहो रहो बैठे बल में है और हमारा बल संख्या बल में है अगर हम बचेंगे और जीतेंगे तो इखटे होंगे तब बचेंगे कोई आदमी यह सोचता हो कि मैं बहुत पड़ा लिखा हूँ मैं सम्विधान जानता हूँ मैं धंव पूरा जानता हूँ मैं यह सारी चीज़ें जानता हूँ मैं राजनिति का गुरू हूँ, मैं प्रॉफिजर हूं राजनिति का और वो कुछ भी कहता रहे, वो काम्याब नहीं हो सकता क्योंकि सम्विधान मैं तो जन्बल चलता है, सम्विधान ये कहा कहता है कि कोई PhD आदमी है तो उसकी बात सुनूँगा, सम्विधान ये कहा कहता है कि कोई बहुत रिचा आदमी है तो मैं उसकी बात सुनूँगा सम्विधान तो ये कहता है कि तेरी भी एक गोट है मेरा भी उसका भी एक मत है और जो गरीव आदमी उसका भी है तो आप मत इखटे कर लो आप जितना ज़्यादा मत इखटे कर लोग जितना ज्यादा कंसेंट इखटी कर लोगे, जितना ज्यादा लोगों को इखटा कर लोगे, सम्विधान उतनी आपकी बात मानेगा, और तबी तक मानेगा, जब तक सम्विधान लागू है, क्योंकि अगर सम्विधान लागू नहीं है, तो सम्विधान कहतेगा, मैं तो खटा भी होना है तो ताइम से खटा होना है पहले खटा होना है और इखटे होने अब इखटे कैसे होगे भाई यह पोर्टल से 142 लोग है यह भी खटा कर सकते हैं क्योंकि 142 लोग अगर अपनी जुम्मधारी समझे आज दिल्ली की मीटिंग होई तो उसमें जो साथ ही है उन्होंने अपनी जुम्मधारी समझी और 200 लोग वह इकटे कर दिये उन 200 लोगों को आज हमां कंसर्ट बताया समझाया उसमें सब लोगों ने कहा कि कंसर्ट बहुत को सिखाएं कि जुड़ना है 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 इखटे करने का काम है पहले हमारे दिमाग में आया कि भाई सभी के दिमाग में आता है हमारे क्या आया कि हमारे जितने भी संधन है उनको इखटा किया जाए क्योंकि काम तो नहीं का है तो हमने कोशिश की बहुत लोगों ने कोशिश की हमने भी की हमने इनकी पैसे भी खटे क किये हमने सभा लगाई महां की दावत भी की इनको बुलाया और अफसोस की बात यह है कि जोडने जोडने पर एक आदम नहीं बुला हुआ किसे नहीं किया कहा साथ सबने तो हमकि समझ में आया कि इनकी क्षुपी इच्छा है यह कि उसी को माल लेंगे तो नेथा कहते हम तो कभी खटे होंगे नहीं तुम हमें नेता माल लो तो हम लोग किस को अपना नेता माने दी तो बड़ी दिक्कत हो गई और वो इखटे हुए तो इस बीच में घटना घट गई के हमारा सम्यदान फिर एक पेज निकाल के फार दिया दो पेला ठारे का निकाल के फार दिया सारी नेता भाग एचोड़ों के हम और को को 흥 रहीं कर नेता खटे नहीं हुए हमा उसस सज्किव बचाने क्लिए फिर लोगों ने कहा कि भी हमीखटे हो जाते हैं तो लोग खटे हुए तो जब लोग खटे को के शड़क पर आगे गए दो पहल को, तो मैं तुम्हारी बात मांता हूँ तो मैं तुम्हारा पन्ठा जो कुछ लोगों ने फालके फैंक दिया था मैं उसको जोड़ देता हूँ, तो इसका मतलब संविधान में ताकत है, अगर आप इखटे हो जाते हैं त सम्विधान आपकी बात मानेगा और अगर हम इखटे ना होते दो पहले ठारे को तो सम्विधान क्या कहता तो सम्विधान कहता है कि देखो भई आप इखटे नहीं हुए तो मैं मजबूर हूँ मैं तुम्हारी बात नहीं सुन सकता क्योंकि जो लोग थोड़े बहुत इखट संविधान की कमजूरी हैं वो संविधान की बीमारी हैं वो संविधान को मार रहे हैं जो संविधान अलग लग काम करते हैं वो रोज संविधान की हत्या करते हैं वो रोज संविधान का एक पेज निकाल के फार देते हैं और हम से आके क्या कहते हैं संविधान लगा दिया तो चब्दान लगा देंगे प्रेम्बल को पड़ेंगे रियांबल को पढ़ेंगे समीधान का जाएगा कोई ना को यहां जो एक एक आर्टिकल की व्याख्या कर देगा तेरे व्याक्या करने से एकर सम्धान बसता होता तो अब तक तो हजार बाइस एथिए सारे वकील है यह समबंधान का किसी चौराया पर वाचन कर डेते कर्देते लाएक लगा के बोलते तो सम्मिधान अब तक फूर कर कुपा हो जाता और वह तो चारगोणा मोटा हो है और इसका तो हमने उधार देख लिया दो प्रेल को जब घटे वह तो समधाल बच गया तो बावसाब कहते हैं कि भाईया संग्डित रहो संग्डित रहो तो बावा साहब अब खुलके लिखे जाते हैं वहां कि भाई तुम सबको संग्डित रहना है और एक नेता के लिए है तो हम देता हों कि गलेवान पकड़के कैँख सामने सोचा होगा कि नहींके संख्टरब समझते होँ इंको इतना भी समझ नहीं है कैसे में को इस अज़्टत हो और नहीं तॉ नहीं भारत में जितने भी नेता हैं वो सब बेरोजगार हैं और वो बेरोजगार हैं इसलिए नेता बनते हैं क्योंकि ये रोजगार है चंदा लेना एक रोजगार है और चंदे के लिए नेनी समस्या जो आती है सरकार की तरफ से उसका वह हुआ दिखा के अपना रोजगार चलाते हैं और यह एक दूसरे को इसलिए कुछ नहीं कहते क्योंकि यह रुजगार कर रहे हैं तो बहुत सारे जो संग्ठन चलाने वाले लोग है उनको बड़ा लगता है कहता है वीदर पीपल वाले लोग कहते हैं जी संग्ठन बेकार है संग्ठन ऐसा करता है चंदा खाता है अरे मांते हैं लेकर चल गया लेकर पीछ चला गया साबधानी को भी बार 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 वाइक से चलाते हैं और साब्धान नहीं होते माइक से चलाते हैं और हमारे कान में पका दिया पर खुद नहीं खटे होते तो उस से उस से प्रशान होके फिर हमने कहा कि बहाई ऐसे बात निहीं बने गी, ऐसे तो मर जाएंगे, क्योंकि बावासागी जान जाए तो हमें भी है, तो हम अपना काम पर क्यों छोड़े जो नेता यहां रोजी रोटी के लिए हैं और नहीं बात माने तो उनको हम अपना नेता ना माने या माने अगर अपना काम उन पर ना छोड़े वनना हमारा काम खराब हो जाएगा यह ठीक ऐसे है जैसे कोई घर में आए और वह आपका खाना पकाई और बे वीदा पिपल में ऐसे ही बस ऐसे ही स्टार्ट हो गया और लोग इखटे होगे कि देखें कौन-कौन से लोग इसमत्के है कि हमको खुद काम करना चाहिए खुद आगे बना चाहिए तो पता चला देश में तो लाखों लोग त्यार बैठे हुए है नेताओं को छोड़ कर चाहिए वो धमिक नेता है चाहिए वो समाजिक मेर नेता है चाहिए वो राजनीतिक नेता है चाहिए वो आर्थिक नेता है उनको छोड़कर हर आदमी परिशान है हर आदमी चाहता है जुड़ना और हर आदमी को यह समझ है यह नेच्छल समझ है कि उसे जुड़ना है तब कर सकता है दिल्ली में 200 आद्म नहीं कटे होते अगर 200 आद्मी दिल्ली में खटे करती है साधान लोगों ने तो 400-500-600 भी कर सकते हैं और वो देश को बदल सकते हैं क्योंकि दिल्ली में अगर कोई experiment सफ़ल होता है तो राज्यों में, गाओं में, श्टेट में, तो बहुत बड़ा सफल होता है, ऐसा हर बात देखा गया है, इसको अजमाना चाहिए, इसको आगे बढ़ाना चाहिए, और यहां चुकि सब को पता है कि वीदा पीपल का नेता सम्विधान है, और सम्विधान के अकॉर्णिंग हम चलते हैं, वो बाते हम कही वार बता चुके हैं और इस बात को सब जानते भी हैं कि सम्विधान हमारा नेता कैसे है और कैसे नहीं है, क्योंकि जैसे बाइबल हिसाईयों का नेता होती है, जैसे ग्रूगंत साब सिख्खों का नेता होता है, जैसे जो त्रिपी टके वो बु दुनिया भी जुटती है दुनिया उसको नकल करके कॉपी करके अपने यहां लेके जाती है तो वो हमारा नेता है और हमारा एक ही काम है एक कुद्धिस है कि हमको जिन्दा रहना है जिद्ध है हमारी जिन्दा रहने की क्योंकि जिन्दा रहेंगे तो हम जीतेंगे और हम आग जीते हैं अभी जुडोगे तो अभी जीत जाओगे आज अगर अभी 9 बज़ के 29 मिनट पे आप पूरे भारत में ये कह देते हैं कि हमारा समझ समाज जुड़ गया तो 9 बज़ के 30 मिनट पे आपकी सारी atrocities किक्तम हो जाएंगी सारे आपके जितने भी जुन्म होते हैं वो खतम हो जाएंगे आपका सम्विधान के जितने अधिकार गए वह बापिस vibe sign करना पड़ेगा वह सारे बापिस आजाएंगे जो अब तक नहीं जुड़े हैं जिनको बावा साथ भी नहीं जुड़ा पाए वो भी जुड़ जाएंगे आपका आर्थिक आधार आपका काम का राथिकार वह सब इसमें जुड़ जाएगे आपकी सोचल सिकॉर्टी इसके जुड़ जाएगी वह चीजें भी जुड़ जाएंगी नो बज़ कर तीस मेट पे अगर नो बज़ कर उत्तिस मेट पे आप जुड़ते हैं तो यह जिद जुड़ने की है इसके अलावा कोई व्यक्ति कोई पड़ा लिखा हो सकता है क्योंकि बहुत ज्यादा जो विदवा किसी को लगता है जी कि हम बिजनिस करेंगे तो हमारा कल्याड होगा किसी को लगता है जी कि हम सांस्कति बदलाब करेंगे तो हमारा कल्याड होगा और बावा साहब में तो सारी काम करें हैं तो बावा साहब को पड़ लोग तो बावा साहब कहते हैं सारे काम करने हैं बाव इखटे होके आओगे तो हम सहायता करेंगे तो हम आपके साथ हैं वन्ना हम बहुत इससे इखटे हो रहे हैं अगर तुम इखटे होके नहीं आते हो तो जब तक इखटे नहीं होते हो तब तक भया तुम्हारा भई खाता बंद तुम्हारी परचिया बंद तुम्हारा एकाउ मारा देंगे और सबसे आगे वीदा पीपल रहेगा अगर सब लोग इखटे हो के आते हैं हमारे नेता उनकी लिए वबना आप इखटे होते जाएए नेता अपने आप इखटे हो जाएंगे और नहीं होंगे तब भी हमारा काम चल जाएगा क्योंकि बावा साब ने कहा है संविधानिक अधिकार के लिए MP बनने की आवशक्ता नहीं है और MLA बनने की आवशक्ता नहीं है क्योंकि संविधानिक अधिकार संख्या बल पर मिलते हैं जैसे दो करोड़ों जो जो सिक हैं उनकी बात पार्लियामेंट में सुनी जाती है जैसे हरियाने के जट इखटे है जाट इखटे वो सत्ता में रहे ना रहें उनके काम होते रहते हैं ठीक वैसे ही आप अगर इखटे हो जाते हैं तो एंपी एमले तो काम आपका धरवाजे पर आगे खुशे करेंगे ना भी करेंगे तो अभी पार्लेमेंट में काम करना पड़ेगा क्योंकि बहुजन के आग क्या करें जी हम कुछ नहीं करना आपने यह जो वी का साइन है इस वी के साइन को लगाते जाओ आप दिवार पे घर पे पोस्टर पे साइकल पे स्कूटर पे टेलीफोन पे मोबाइल पे किताब पे गाड़ी पे बस में मैट्रों में वी भी लगाते जाओ इसका फाइदा होता है कि अगर आप को धे रहे और आपकी कार के पीछे भी लगा हुआ है और किसी भाधी मुर्चण बरवी लगा वा है तो आपो छूटते ही कहोंगे अच्छा एक परिवार का हमारा मेंब्र है आपका आगए जाकर चोटा बूट हो हो जाता है तो वह आपकी मदद करेग इसका स्वलक में फाइदा है, इसका घर पर फाइदा है, इसका समाज में फाइदा है, इसका देश में फाइदा है, आपकी जो पहचान है, वो वी है, जैसे जैसे हम की पचान आप करते जाएंगे, वैसे वैसे जीते जाएंगे, दुनिया की कोई ताकत हम वाले आदमियों को को हरा नहीं पाई है मैं वाले तो सारे हा रहे हैं मैं वाले सब हारे मगर हम वाला आस तक कोई नहीं हारा इस बात को ध्यान अखना हम बनना है भी बनना है वीदा बनना है हम जीत जाएंगे जिद्ध है जोड़नेगी जुड़ेंगे जीतेंगे धन्यवाद थैंक यू थैंक यू एरिमस्ट सुनीर सर बहुत ही बड़ी आका आपने कि सविदान हमारा लीडर है और हम जुड़ेंगे तो सब कुछ सारी समश्चाओं का समाधान हमें मिलने वाला है सर हम आपका शुक्रिया आदा करते क्योंकि हर दिन आप इतनी अच्छी बात कर देते हैं कि दिन बर वही उसी के उपर हम सोचते रहते आपने दिल्ली के कारेकरम के बारे में बताया वहाँ पर कोई नेता नहीं था सारे लोग इखटा इखटा वहाँ पर हो गए थे और सभीधान को नेता मान करी सब लोग हम अपना के मिशन आगे चलाएंगे बतो हमाँ आगे सारे सारे लोगका आगे चलाइब के अजए र tribe कर दो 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 झाल झाल